आज अपन बिजी के अंदर सीखेंगे माली जी कोई एक आइटम है अपन ने पर्चेस किया 100 रुप हैगा अब अपन चाते हैं कि जब अपन इसको सेल करें तो इस पर्चेस कोज जो 100 रुप है इस पर कुछ परसंटेज एड़ हो जाए सेलिंग के टाइम जब अपन उसको सेल करें और वो अटोमेटिक एड़ हो जाए तो वो कैसे होगा इसको आज अपन प्रैक्टिकली करकर देखेंगे तो सबसे पहले अपने को क्या करना है आपको एडविस्टेशन पर जाना है उसके बाद आप कॉन्फिगर पर जाएंगे कॉन्फिगर पर जाने के बाद आपको देखेंगे ये हो गया अब जैसे अपने कोई परचिस के अंटरी को सबसे पहले पास करते हैं ये में परचिस पर गया और डेट ले लेते हैं जैसे दस डिसम्र ह disp लेते हैं एक बिल नमबा लेते हैं जैसे 119 ले लेते हैं और locally अपन पर्चेस कर रहे हैं पार्टी ले लेते हैं जैसे जीजे एंटरप्राइजेस इनसे अपने के एक 18% का कोई आइटम है वो पर्चेस किये हैं 10 पीस रेट लगा दी 500 रुपे और एंड में लग गया c gst add gst अपने के पर्चेस के समय इस आइटम की रेट है 2500 रुपे अपन चाहते हैं कि इसमें कुछ पर्सेंटेज एड हो जाए और वो अपनी सेलिंग रेट हो जाए अपने को बार बार सेलिंग रेट में लगाने की जरूतना पड़ा है अपन यहीं पर ही कुछ ऐसा ओप्शन करते हैं कि जैसे 200 रुपे का यह खरीदा इसमें अपन मालीजे 10% रेट करकर इसको सेल करना चाहते हैं तो बार बार अपने को रेट न डालना पड़े तो बीजी यह भी अपने को ऑप्शन देता है तो अभी अपने एक इन्वेंटरी फीचर्स में जाके फीचर्स को अन करना पड़ेगा व और परसंटेज वाला अपन कॉलम ले लें जाब अपन ने यहां पर बता दिया देगी यहां पर लिखावा भी आ रहा है इंक्रीस सेल प्राइस तो अपने को कितना परसंट बढ़ाना जैसे परचेस कॉस्ट इसकी धाई सो रुप है फिर बाद में लगा है जीस्टी तो अ अपडेट सेल प्राइस पर एंटर करना है यह जो है। अपडेट सेल प्राइस पर तो देखिए परचेस करताँ है इफेक्टि परचेस प्राइज डाएशो रुप है उसके अपन ने 10% एड़ कर दिया तो आब इसका सेलिंग प्राइस क्या हो गया 275 रुप है जोड़ दि इसके बाद आपको यहां पर update in masters पर click करना है update in master पर click करेंगे तो यह पूछेगा do you want to update sales price in item master इसको आप yes करेंगे okay करेंगे अब अपन एक suppose करते हैं 12 तारिक की entry में sales का विल अपन generate कर लेते हैं यह locally अपन generate कर लेते हैं party ले लेते हैं कोई भी मिस्टर ही ले लेते हैं अब इनको अपने यह item sale किया तो देखे automatically rate आगई 275 रुप है तो यह एक अच्छा function है माल लीजिया आपका कोई इस परगार का business है और end में GST तो आपको लगा नहीं है यह लगा है माल लीजिया आपका कोई इस type का business है जिसमें आप चाहते हैं कि इसकी selling price जो है वो purchase जो अपन ने किया उसमें कुछ आप उस purchase cost में कुछ percentage add हो जाए और वो इसकी selling price बन जाए तो आप इस features को on कर लें और इस तरीके से आप work कर सकते हैं इसको अपन F2 से एक बार save कर लेते हैं इस तरीके से अब अपन इसमें एक और एंट्री अपन चाहें तो कर सकते हैं जैसे मैं 16 तरीक को एक purchase के एंट्री और पास करके आपको बढ़ा देता हूं यहां पर अपन एक bill number ले लेते हैं सेम पार्टी जैजे एंट्रपाइजे से फिर अपन ने कोई एक आइटम पर्चेस किया 5% का 10 पीस इसकी rate थी 300 रुपे end में लग गया GST अब अपन जाते हैं कि जब अपन इसको sale करें तो इसमें 20% rate हो जाया जो purchase cost है ना 300 रुपे जब इसकी जो selling cost बने वो 300 प्लस 20% बने या 15% बने आप 15% ले सकते हैं यहां पर अपन 15% ले लेते हैं यह नीचे डाई डाई परसेंट हो जाया गलती से 9-0 ले लिया यह दाई यह हो गया अब अपन इसको save करते हैं और वापीज वह यह option आ गया add percentage, sale price, calculation, purchase price purchase price के आप कितना percent बनाना चाहते हैं मैंने का 15% यह बढ़ गया अपडेट sale price आप देखें परचेस करा 300 में फिर उसका 15% और add हो गया तो selling price हो गई इसकी 345 रुप है इसको update in master करेंगे, yes करेंगे, ok करेंगे अब इसी item को अपन बापिस sale कर लेते हैं 19 तारीक को, 19 तारीक को अपन sale का एक bill बना लेते हैं party ले लेते हैं जैसे Mr. B item select कर लिया, यह देखेंगे, add हो गया न, 345 रुप हो गया यानि जो purchase अपन ने किया था उसमें 15% add हो गया, 300 का 15% 45 रुप है, 300 plus 45, 345 रुप हो गयी और add मैं अपन इसमें GST वगरा लगा देंगे इस तरीके से आप इसके entry कर सकते हैं, तो आशा करता हूँ आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो मेरा ABZ का चैनल आप subscribe कर लिजे, मिलेंगे अपने एक नए वीडियो के साथ, अभी के लिए thank you